तो जन्माष्टमी मनाने के बाद हम अपने लड्डू गोपाल की छठी मनाते हैं और कृष्ण जी की छठी में हम तरह तरह के पकवान बनाकर तैयार करते हैं। तो हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं Shri Krishna की छठी के प्रसाद की रेसिपी। आपके यहाँ भगवान Shri Krishna की छठी कैसे मनाई जाती है और इसमें क्या क्या बनाया जाता है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएँ। साथ ही अगर आपको इस वीडियो में कुछ कमी दिखती है या गलती दिखती है तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर दें। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए अपने लड्डू गोपाल की छठी के लिए प्रसाद बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लड्डू गोपाल के लिए चावल बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने एक कप चावल ले लिए हैं और इनको हम पानी से बढ़िया से धुल लेंगे। तो चावलों को हमें दो से तीन बार पानी से अच्छे से धुल लेना है। तो इस तरीके से हमने चावल को दो से तीन बार पानी से बढ़िया से धुल लिया है। तो अब हमने यहाँ पर एक कुकर ले लिया है और इस कुकर में हम ऐड कर रहे हैं दो छोटी चम्मच शुद्ध देसी घी। तो घी को हम चम्मच की सहायता से थोड़ा सा भरकर ही डालेंगे और घी को हम थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। तो जब घी हमारा थोड़ा सा गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। साथ ही हम इसमें थोड़े से खड़े मसाले ऐड कर रहे हैं। तो खड़े मसालों में हम ऐड कर रहे हैं एक स्टार एनिस, थोड़ी सी दालचीनी, थोड़ी सी जावित्री, एक बड़ी इलायची और एक हरी इलायची। और इन सभी चीज़ों को हम थोड़ा सा भून लेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर रहे हैं नौ से दस काजू, जिनको हमने दो पीसेस में डिवाइड कर लिया है। और काजू को भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो इनको हम थोड़ा सा सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे। साथ ही हम इसमें आधा कटोरी हरी मटर के दाने ऐड कर लेंगे। मैं यहाँ पर फ्रोजन हरी मटर का यूज कर रही हूँ। अगर आपके पास फ्रेश हरी मटर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और मटर को भी हम आधा मिनट तक फ्राई कर लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे अपने चावल, जिनको हमने धुलकर पहले से ही तैयार कर लिया है। और चावलों को भी हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। तो इन चावलों को हम मीडियम फ्लेम पर एक मिनट तक लगातार चलाते हुए खुला पकाएंगे। इस प्रोसेस को करने से क्या होगा, जो हमने खड़े मसाले डाले हैं उनकी खुशबू चावलों में बढ़िया से आ जाएगी। तो एक मिनट के बाद हम इसमें पानी ऐड कर रहे हैं। तो पानी हमें उसी कप से डालना है जिससे हमने चावलों का मेजरमेंट किया है। तो एक कप पानी हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसमें एक चौथाई कप पानी और ऐड कर देंगे। तो टोटल हमने यहाँ पर एक कप और एक चौथाई कप पानी ऐड किया है। तो पानी की क्वांटिटी आप ध्यान रखिएगा, इससे चावल हमारे एकदम खिले खिले बनेंगे। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे। अब हम इनको मीडियम फ्लेम पर एक सीटी आने तक पकाएंगे। तो ये देखिए एक सीटी आ गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर की गैस को आराम से निकलने देंगे। तो कुछ मिनटों में हम देख सकते हैं कि प्रेशर कुकर की गैस आराम से निकल गई है। अब हम अपने चावलों को चेक करेंगे। तो चावल हमारे बढ़िया से पक गए हैं। अब हम स्पून की सहायता से नीचे वाले चावलों को ऊपर कर देंगे। तो चावल हमारे एकदम खिले खिले बने हैं। अब हम पंद्रह मिनट के लिए कुकर के ढक्कन को आधा ढक देंगे और आधा कुकर हम खुला रहने देंगे। इससे क्या होगा, चावल हमारे एकदम अलग अलग हो जाएंगे। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब हम अपने चावलों को सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि चावल हमारे एकदम अलग अलग बने हैं।
तो इस तरीके से हमारे लड्डू गोपाल के लिए चावल की रेसिपी बनकर तैयार है। तो अब हम अपने लड्डू गोपाल के लिए Dahi vade की रेसिपी बनाएंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर आधा कटोरी धुली उड़द की दाल ले ली है। साथ ही हम यहाँ पर ले रहे हैं एक तिहाई कटोरी धुली मूंग की दाल। तो दोनों तरह की दालों को हमने एक बाउल में शिफ्ट कर लिया है और अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। तो पानी हम इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही रखेंगे। इनको हम चार घंटे के लिए पानी में डूबा रहने देंगे। तो चार घंटे के बाद दाल हमारी बढ़िया से फूल गई है। तो जब भी हम प्रसाद बनाते हैं तो दाल को हमें पहले से ही भिगोकर तैयार कर लेना है। तो अब हम इस दाल को मिक्सी जार में शिफ्ट कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक छोटी चम्मच जीरा। साथ ही हम इसमें दो से तीन चुटकी हींग ऐड कर लेंगे। अब हम इसमें चार से पाँच टेबल स्पून पानी ऐड कर लेंगे और दाल को हम बढ़िया से पीस लेंगे। तो इसको ध्यान रखिएगा, हमें बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है, इसको हम हल्का सा दरदरा ही रखेंगे। दाल हमारी बढ़िया से नहीं पिसी है तो अब हम इसमें दो टेबल स्पून पानी और ऐड कर रहे हैं और फिर से हम इसको बढ़िया से पीस लेंगे। तो ये देखिए दाल को हमने बढ़िया से पीस लिया है। मैं आपको इसको पास से दिखाती हूँ, तो ध्यान रखिएगा हमें इसको बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, हम इसको थोड़ा सा दरदरा ही पीसेंगे। और ध्यान रखिएगा इसको बहुत ज़्यादा दरदरा भी नहीं रखना है। तो अब हम इसको एक मिक्सिंग बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। तो अब हम इसको विस्कर की सहायता से बढ़िया से फेंट लेंगे। तो इसको हम लगातार चलाते हुए पाँच से छः मिनट तक अच्छे से फेंटेंगे।
तो लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसको चेक कर लेंगे।
तो इसके लिए हमने एक कटोरी में थोड़ा सा पानी ले लिया है और इसमें हम इस दाल के पेस्ट को थोड़ा सा डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि दाल का पेस्ट डूबा नहीं है, ये ऊपर आ गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर रहे हैं। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। तो दाल हमारी पकौड़ी बनाने के लिए तैयार है। तो अब हमने एक कढ़ाई में सरसों का तेल ले लिया है और तेल को बढ़िया से गर्म कर लिया है। तो गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए हम इसकी पकौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो दाल का पेस्ट हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें इस तरीके से डालेंगे। तो आप अपने पसंद के अनुसार इन्हें छोटा या बड़ा बना सकते हैं। तो कुछ ही मिनटों में आप देख सकते हैं कि पकौड़ियाँ फूल कर डबल हो गई हैं। इनको पलटते हुए हम चारों तरफ से बढ़िया से सेक लेंगे। तो पकौड़ी हमारी फ्राई हो गई है। अब हम इनको ऑयल से निकाल लेंगे। अब हम इसी दाल के पेस्ट से छोटी छोटी पकौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो जो हम अपने लड्डू गोपाल के लिए पकौड़ी बनाकर तैयार करते हैं तो वो पकौड़ियाँ हमने इसी पेस्ट से बनाकर तैयार कर ली हैं। तो इस तरीके से हमारी ये छोटी पकौड़ियाँ भी सिक कर तैयार हैं। तो अब हम एक पैन में थोड़ा सा गर्म पानी ले लेंगे। तो ध्यान रखिएगा पानी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और इस गर्म पानी में हम अपनी पकौड़ियों को डालेंगे और इनको हम पाँच मिनट तक इसमें डिप रहने देंगे। पाँच मिनट के बाद हम पकौड़ी के एक्स्ट्रा पानी को इस तरीके से निकाल देंगे। तो सारी पकौड़ियों को हम एक्स्ट्रा पानी को इस तरीके से दबाते हुए निकालते जाएंगे और इनको हम एक प्लेट में रख लेंगे। तो अब हमने एक पैन में डेढ़ गिलास पानी ले लिया है और पानी को हम बॉईल होने देंगे। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं 200 ग्राम गुड़। तो गुड़ को हम इसमें मेल्ट होने देंगे। साथ ही हम इसमें एक छोटी चम्मच दरदरा पिसा हुआ जीरा ऐड करेंगे। दो से तीन चुटकी हींग डालेंगे। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं दो छोटी चम्मच आमचूर पाउडर। तो आमचूर पाउडर को हमें चम्मच की सहायता से थोड़ा सा भरकर डालना है। तो सभी चीज़ों को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे।
अब जो हम ये चटनी बनाकर तैयार कर रहे हैं, इसको हम बढ़िया से पकने देंगे। हम गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको पकने देंगे। बस बीच बीच में हम इसको चलाते भी रहेंगे। तो कुछ ही मिनटों में आप देख सकते हैं कि चटनी हमारी बढ़िया से गाढ़ी हो गई है, यानी ये पक गई है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको एक साइड में उठाकर रख देंगे। तो इधर हमने एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है और इसमें हम ऐड कर रहे हैं आधा के जी फ्रेश दही। तो ध्यान रखिएगा, दही एकदम फ्रेश होना चाहिए, यानी ये ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। और दही को हम बढ़िया से फेंट लेंगे। फेंटने के बाद अगर आपको लगता है कि दही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर लें। अब जो हमने अपनी दही पकौड़ी सेक कर तैयार की थी उनको हमने एक बाउल में ले लिया है और अब हम इसमें डालेंगे दही, जिसको हमने फेंट कर तैयार कर लिया था। तो अभी हमने यहाँ पर छः पकौड़ियाँ ले ली हैं, क्योंकि हम कृष्ण जी की छठी के लिए भोग लगा रहे हैं तो हम एक बाउल में छः पकौड़ियाँ ले ले रहे हैं। साथ ही हम अपनी तैयार की हुई मीठी चटनी भी इसमें डाल लेंगे और थोड़ी सी हम डाल रहे हैं हरी चटनी। अब हम अपना भुना पिसा हुआ थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च स्प्रिंकल कर लेंगे और साथ ही हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेंगे। तो इस तरीके से हमारे लड्डू गोपाल के लिए Dahi vade भी बनकर तैयार है। तो अब हम बनाएंगे अपने लड्डू गोपाल के लिए कढ़ी। तो यहाँ पर हमने एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल ले लिया है। साथ ही हम यहाँ पर ले रहे हैं आधा कटोरी बेसन और इस बेसन को हम स्ट्रेनर की सहायता से बढ़िया से छान लेंगे। तो जिस कटोरी से हमने बेसन लिया है उसी कटोरी से हम इसमें दही भी ऐड करेंगे। तो दही हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं डेढ़ कटोरी। तो यहाँ पर थोड़ा सा दही खट्टा ही होना चाहिए क्योंकि कढ़ी हमारी थोड़ी सी खट्टी ही अच्छी लगती है। अब हम दही और बेसन को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि बेसन की इसमें गुठलियाँ ना रह जाएं। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, दो से तीन चुटकी हींग ऐड कर लेंगे और सारे मसालों को हम इसमें बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो अब हमने जिस कटोरी से दही और बेसन का मेजरमेंट किया था उसी कटोरी से हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो टोटल हम यहाँ पर सात कटोरी पानी ऐड कर रहे हैं। तो अब हम मथनी की सहायता से इसको बढ़िया से फेंट लेंगे। इससे सारी चीज़ें हमारी बढ़िया से मिक्स हो जाएंगी, दही बेसन पानी हमारा अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब हम इसको साइड में उठाकर रख देंगे। तो अब हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है और इसमें हम ऐड कर रहे हैं एक से दो टेबल स्पून ऑयल और ऑयल को हम बढ़िया से गर्म कर लेंगे। तो जब ऑयल हमारा बढ़िया से गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच हमने यहाँ पर साबुत खड़ी धनिया ले ली है। इनको हम हथेलियों की सहायता से मसल कर डालेंगे जिससे ये दो पीस में डिवाइड हो जाएंगी। साथ ही हम यहाँ पर डाल रहे हैं एक छोटी चम्मच छोटी वाली राई और सभी को हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो अब हमने यहाँ पर दस से बारह करी पत्ता ले लिए हैं और इनको भी हम इसमें डाल देंगे और करी पत्ता को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। साथ ही हमने थोड़े से धनिया के डंठल भी इसमें डाल दिए हैं। तो करी पत्ता भी हमारा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे अपना बेसन का पेस्ट जो हमने अभी बनाकर तैयार किया था। तो एक हाथ से हम इसको डालते जाएंगे और दूसरे हाथ से हमें कंचुल को बढ़िया से चलाते जाना भी है। तो डालते हुए हमें इसको लगातार चलाते जाना है।
अब हमें यहाँ पर गैस की फ्लेम को हाई रखना है और इसको हमें लगातार चलाते रहना है जब तक कि ये बॉईल ना हो जाए। कुछ ही मिनटों में हम देख सकते हैं कि कढ़ी में एक बढ़िया सा उबाल आ गया है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, जब तक कि कढ़ी में एक बढ़िया सा उबाल ना आ जाए तब तक हमें कढ़ी को लगातार चलाते रहना है। तो अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पर 20 मिनट तक पकने देंगे। तो यहाँ पर हम इस कढ़ी को हर एक से दो मिनट पर चलाते भी रहेंगे। जब तक हमारी कढ़ी पक रही है तब तक हम कढ़ी के लिए पकौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए हमने एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है और इसमें हम ऐड कर रहे हैं एक कटोरी बेसन और बेसन को हम स्ट्रेनर की सहायता से बढ़िया से छान लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे, चुटकी हींग ऐड कर लेंगे, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, एक चौथाई छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधा छोटी चम्मच हम ऐड कर रहे हैं जीरा और सारे मसालों को हम इसमें बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमें पतला पेस्ट बनाकर तैयार नहीं करना, हम इसका थोड़ा सा थिक पेस्ट ही बनाकर तैयार करेंगे। तो इसको हम विस्कर की सहायता से बढ़िया से फेंट लेंगे। इस प्रोसेस को हमें लगभग चार से पाँच मिनट तक लगातार करना है। तो ध्यान रखिएगा, हमें इस पेस्ट को ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, हमें इसको थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है। तो अब हम इस पेस्ट को चेक करेंगे। तो इसके लिए हम एक कटोरी में पानी ले लेंगे और थोड़े से बेसन के पेस्ट को हम इसमें डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये ऊपर की ओर आ गया है, यानी ये फ्लोट होने लगा है। फेंटने से क्या होता है, जो पकौड़ियाँ हमारी बनती है वो बहुत ही सॉफ्ट बनती है। तो अब हम इन पकौड़ियों को फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए एक कढ़ाई में हमने ऑयल ले लिया और ऑयल को हमने बढ़िया से गर्म कर लिया है। तो अब हम इसमें मिक्सचर को थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से डालेंगे और इसकी छोटी छोटी पकौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। आप अपनी पसंद के अनुसार इन्हें छोटा या बड़ा बना सकते हैं। तो पकौड़ियाँ हमारी बढ़िया से फूलने लगी है। हम इनको पलटते हुए चारों तरफ से बढ़िया से सेक लेंगे। तो कुछ ही मिनटों में हम देख सकते हैं कि पकौड़ियों का एक बढ़िया सा कलर आ गया है। अब हम इनको ऑयल से निकाल लेंगे। तो इधर हमारी कढ़ी को पकते हुए भी 20 मिनट हो गए हैं। तो अब जो हमने अपनी पकौड़ियाँ सेक कर तैयार की है उनको हम इसमें ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इनको चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे, जिससे पकौड़ियाँ हमारी अच्छे से फूल जाए। तो पाँच मिनट हो गए, आप देख सकते हैं कि कढ़ी का टेक्सचर कितना अच्छा आया है। तो अब हमने यहाँ पर एक तड़का पैन ले लिया है और इसमें हमने लिया है एक टेबल स्पून शुद्ध देसी घी और घी को हमने बढ़िया से गर्म कर लिया है। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक चौथाई छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। साथ ही हम इसमें थोड़े से करी पत्ता भी ऐड कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं दो सूखी खड़ी लाल मिर्च। इस तरीके से तड़का हमारा तैयार है। अब इस तड़के को हम इस कढ़ी में डाल देंगे और एक बार फिर से हम कढ़ी को बढ़िया से चला लेंगे। तो ये लीजिए, हमारे लड्डू गोपाल के लिए कढ़ी भी बनकर तैयार है। तो अब हम एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे दो कप गेहूं का आटा। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालकर इसका एक बढ़िया सा आटा लगाकर तैयार करेंगे। इस प्रोसेस से जो आटा लगकर तैयार होगा उससे जो हमारी रोटियां बनेंगी वो एकदम फूली फूली और सॉफ्ट बनेंगी। तो ध्यान रखिएगा, आटे को ना हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रखना है और ना बहुत ज़्यादा टाइट। अब हम इस आटे को हथेलियों की सहायता से चिकना कर लेंगे।
तो आटा हमारा बढ़िया से चिकना हो गया है। अब हम इसको 10 मिनट के लिए रख देंगे जिससे ये बढ़िया से सेट हो जाए। 10 मिनट के बाद हम इतनी बड़ी एक लोई लेंगे और इसको हम बेलन की सहायता से बढ़िया से बेल लेंगे। तो अभी तक अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो रोटी को हमने बढ़िया से बेल लिया है। अब हम इसको तवा पर डालेंगे और आधा से एक मिनट के बाद हम इसको पलट देंगे और पलटते हुए हम इसको दूसरी साइड से भी थोड़ा सा सेक लेंगे। तो अब हम इसको डायरेक्ट फ्लेम पर सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि रोटी हमारी कितनी बढ़िया से फूली है। सेम प्रोसेस से हम सारी रोटी इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सारी चीज़ों को हम एक प्लेट में बढ़िया से लगा लेंगे। अगर आपको इस रेसिपी में कुछ कमी लगी हो या कुछ गलती लगी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं।
तुलसी पत्ती भी रख लेंगे।
तो इस तरीके से हमने कढ़ी, दही बड़ा और चावल और रोटी बनाकर तैयार कर ली है। तो अब हम अपने लड्डू गोपाल के लिए मक्खन, पंजीरी, पंचामृत और मेवा पाक के लड्डू को भी इसमें रख लेंगे। साथ ही हमने यहाँ पर मिश्री भी रख ली है।
हमने जो दाल की छोटी छोटी पकौड़ियाँ बनाई थी उनको भी हमने यहाँ पर छः ले लिया है।
क्योंकि कृष्ण जी की छठी है तो हम हर चीज़ इसमें छः छः ही रखेंगे। अगर आपको मक्खन, पंजीरी, पंचामृत और मेवा पाक की लड्डू की रेसिपी चाहिए तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।